नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम glucose से जुड़ा हुआ कुछ डिजीज़ है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। glucose से जुड़े हुए डिजीज़ में पहला डिजीज़ का नाम आता है diabetes. यह diabetes दो तरह का है। Diabetes का मतलब है दो चीज़ें, पहला या तो ब्लड के अंदर glucose का लेवल बढ़ जाना, सिंपल इसको diabetes बोलते हैं। नॉर्मल रेंज से ऊपर बढ़ गया वो diabetes है। ये diabetes होने के दो कारण हैं। पहला कारण ये है कि इंसुलिन या तो प्रोड्यूस ही नहीं हो पा रहा है, इंसुलिन जितनी मात्रा में इंसुलिन का सिक्रेशन करने वाला जो सेल है वो ख़राब है, उसके कारण से इंसुलिन पैदा ही नहीं हो पा रहा हो, या फिर इंसुलिन पैदा तो हो रहा है लेकिन वो किसी काम का नहीं हो, यानी कि वो फंक्शनली इम्पेयर हो, फंक्शनली अपना फंक्शन लॉस कर चुका हो, उस काम को करने के लायक नहीं हो, डिसेबल हो, तब उसको तब उस कंडीशन में भी glucose का लेवल ब्लड के अंदर बढ़ जाता है। और इन दोनों कंडीशन से एक ही चीज़ पैदा होती है जिसका नाम है diabetes. ठीक है, तो ये diabetes अलग-अलग इसके अलावा भी और कंडीशन में होती हैं। तो आज हम देखेंगे इन्हीं चीज़ को कि diabetes क्या है और ये कितने तरीके के होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, diabetes मेनली दो तरह का होता है। Diabetes को जनरली हमने क्या देखा कि ब्लड के अंदर glucose का लेवल बढ़ जाना। अब इसके अंदर ये दो तरह के diabetes बनाया गया है। पहला है Type 1 Diabetes, दूसरा है type 2 diabetes. Type 1 diabetes कहने का मतलब होता है कि एक ऐसा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर या एक ऐसा ऑटो इम्यून डिजीज़ जिसके कारण से हमारी बॉडी के वो सेल जो इंसुलिन को पैदा करते हैं और इंसुलिन को रिलीज़ कराते हैं, वो उसके अंदर कोई डिफॉर्मिटीज आ जाए, जिसके कारण से ना तो वो इंसुलिन पैदा कर पाए और ना इंसुलिन को रिलीज़ करा पाए। यानी कि इंसुलिन पैदा करने वाले सेल के अंदर अगर जेनेटिकली जन्मजात ही अगर कोई दिक्कत आ जाती है, वो सेल ही अगर प्रॉपर रूप से डेवलप नहीं हो पाते कि इंसुलिन बना पाए, तो उस तरह के डिजीज़ को, उस तरह से जो diabetes को या उस तरह से जो शुगर का लेवल बढ़ जाता है तो उसको Type 1 Diabetes बोला जाता है। यह ऑटो इम्यून डिजीज़ है, यानी कि हमारा बॉडी हाँ उसको नहीं बना पाता है, इंसुलिन ही नहीं बना पाता ये, तो इसलिए Type 1 Diabetes इसको बोला जाता है। यानी कि ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है इन विच, यानी जिसके अंदर हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो ही डिस्ट्रॉय कर देता है सेल्स को जो इंसुलिन को हमारी बॉडीज में बनाता है या पैंक्रियाज जो बनाता है। यानी कि हमारा खुद का इम्यून सिस्टम इंसुलिन पैदा करने वाले सेल को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसके कारण से हमारा बॉडी इंसुलिन नहीं बना पाता है। वो सेल ही नहीं रहता तो कैसे बनेगा, और उस कारण से फिर diabetes डेवलप होती है, उसको Type 1 Diabetes बोलते हैं। Type 2 diabetes का मतलब है कि इसमें हमारा बॉडी का वो सेल जो इंसुलिन तो बना रहा है लेकिन वो प्रॉपर क्वालिटी का नहीं है या प्रॉपर क्वांटिटी में नहीं बना पा रहा हो।
प्रॉपर क्वांटिटी में नहीं बना पा रहा हो या फिर क्वालिटी ख़राब है, इन दोनों चीज़ के कारण से अगर कोई Diabetes डेवलप होती है तो उसको हम type 2 diabetes बोलते हैं। और ये दो चीज़ें हमारे रहन सहन खान पान के कारण डेवलप होती हैं, ये हमारे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं है या कोई और डिजीज़ की कॉम्प्लिकेशंस के रूप में। इसमें क्या होता है, body makes insulin but cells don't respond to it, यानी कि हमारा बॉडी इंसुलिन तो बनाता है लेकिन जो सेल्स होते हैं उस इंसुलिन के प्रति कोई रिस्पॉन्स नहीं दिखाते हैं। Normally they don't take, take in glucose from your blood stream, यानी कि ब्लड स्ट्रीम से glucose को वो ले नहीं पाते, as well as they once did, अगर वो ले भी ले, which leads to higher blood sugar levels, और तो उसके कारण से ब्लड शुगर का लेवल बढ़ जाता है। यानी कि वो तो ब्लड शुगर को लेवल को अब ले नहीं पाते, ऑब्जर्व नहीं कर पाते, और अगर कर लिया तो फिर उसके कारण से भी बढ़ जाते हैं। ये type 2 diabetes कहलाते हैं। यानी कि इसमें इंसुलिन बनता तो है लेकिन उसका मैकेनिज्म हैम्पर किया हुआ रहता है। ये Gestational Diabetes, ये जो टाइप, ये टाइप 1 टाइप 2 से बिल्कुल हटके हैं। Gestational Diabetes, गेस्टेशनल शब्द आया है यहाँ पे, जो ये वर्ड्स आया है प्रेगनेंसी को लेके, यानी कि जो कुछ प्रेग्नेंट फीमेल होती है उनके अंदर प्रेगनेंसी के कुछ महीनों में या कुछ समय या लास्ट टाइम के आते आते किसी किसी फीमेल को, अ, जो शुगर का लेवल है वो बढ़ जाता है। तो प्रेगनेंसी के कारण जो, अ, Diabetes डेवलप होता है उसको हम Gestational Diabetes बोलते हैं। और इसका कारण ये है कि प्रेगनेंसी के टाइम पे बहुत सारे प्रेगनेंसी हार्मोन रिलीज होते हैं जो उस प्रेगनेंसी को कंट्रोल कर रहे होते हैं। उनके बढ़ने के कारण उसके उन हार-, प्रेगनेंसी हार्मोन्स का लेवल जब बढ़ जाता है तो जो इंसुलिन है, इंसुलिन के मैकेनिज्म को वो हैम्पर करते हैं वो सारे हार्मोन, और इसी कारण से इंसुलिन, अ, उस सेल के प्रति रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता क्योंकि प्रॉपर रूप से अपना मैकेनिज्म नहीं कर पाता। फाइनली glucose का लेवल बढ़ा हुआ रहता है। तो गेस्टेशनल पीरियड जैसे ख़त्म हो जाता है, यानी डिलीवरी ख़त्म होने के बाद हार्मोन का लेवल डाउन होने लग जाता है प्रेगनेंसी हार्मोन का। और जैसे प्रेगनेंसी हार्मोन का लेवल डाउन होता है वैसे फीमेल नॉर्मल हो जाती है, वो Diabetes नहीं रह पाती। तो इस तरह के Diabetes को बोलते हैं Gestational Diabetes. और प्रेगनेंसी जब तक है तब तक वो डायबिटिक है, प्रेगनेंसी ख़त्म होने के बाद वो नॉर्मल हो जाती है। लेकिन इस तरह के पेशेंट में जिसको Gestational Diabetes अगर हुआ है तो उसको ये ज़्यादा रिस्क रहता है कि बाद में इन फ्यूचर में अगर वो अपना खान पान रहन सहन कंट्रोल में नहीं करती है तो Gestational Diabetes फिर से उसको डायबिटिक में कभी भी बना सकता है, इसलिए उसे सावधान रहने की ज़रूरत पड़ती है। देखिए, in Gestational Diabetes pregnancy hormone interfere with how insulin works, यानी कि जो Gestational Diabetes में जो प्रेगनेंसी हार्मोन होता है, ये प्रेगनेंसी हार्मोन ये इंटरफेयर करता है इंसुलिन के वर्क के ऊपर, कि इंसुलिन जैसे काम करता है उसके काम के ऊपर ही इंटरफेयर करता है। इसके कारण से, इसके इफेक्ट के कारण से वो जो Diabetes डेवलप होती है उसको हम प्रेगनेंसी Gestational Diabetes बोलते हैं। This condition normally disappears after the pregnancy ends. जैसे प्रेगनेंसी एंड, एंड होता है वैसे ये डिसअपियर हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। If someone have Gestational Diabetes, अगर मान लीजिए किसी को Gestational Diabetes है, that one, that one at greater risk of developing type 2 diabetes, तब वो एक ज़्यादा रिस्क पे है, हाई रिस्क पे है उसकी, उसके अंदर type 2 diabetes बाद में फ्यूचर में, इन फ्यूचर में डेवलप हो जाए। अब नेक्स्ट है प्री डायबिटिक्स। प्री डायबिटिक्स कहने का मतलब है कि वो डायबिटिक तो नहीं है, लेकिन अगर थोड़ी बहुत उसने और लापरवाही की तो डायबिटिक हो जाएगा, यानी कि उसकी glucose का लेवल बढ़ जाएगा। इसके कारण बिल्कुल Gestational Diabetes के जैसे ही है, यानी कि वो अब उसका लाइफस्टाइल इतना ख़राब हो चुका है जिसके कारण से उसको Diabetes की तरफ वो जा रहा है पेशेंट, यानी बॉर्डर लाइन के आसपास है। इसमें भी वो इंसुलिन उसका बन तो रहा है, लेकिन इंसुलिन के साथ इंटरफेयर हो रहा है। वो सारे मटेरियल, वो सारे केमिकल्स जो इंसुलिन, इंसुलिन को अपना काम करने से अच्छे से रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा है। देखिए इसमें क्या होता है, body makes insulin, body insulin तो बनाता है but does not use it properly, यानी उसको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है। इसका कारण ये है क्योंकि उसका लाइफस्टाइल में जो भी हैबिट्स हैं या जो भी कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं उसके अंदर जो केमिकल्स है वो उसके साथ इंटरफेयर कर रहा है इंसुलिन के साथ। As a result blood glucose level rises. तो ये ब्लड प्री डायबिटिक में भी राइजेस करता है, लेकिन वो डायबिटिक नहीं है, थोड़ी सी अगर और दिक्कत होगा तो डायबिटिक बन सकता है। तो प्री डायबिटिक वाले पेशेंट बिल्कुल Gestational Diabetes वाले पेशेंट के जैसे ही होते हैं और इनको उसी तरीके से अपना केयर रखना होता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। अगले वीडियो में किसी और टॉपिक को लेके मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया।